तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज का ये वीडियो भी marathon वीडियो है और किस चीज़ का, तो टेंथ क्लास के साइंस के वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ये marathon वीडियो है, यानी कि थोड़ा सा ये लंबा क्लास चलेगा, लेकिन टेंथ क्लास के साइंस यानी कि विज्ञान का total must VVI objective question को हम लोग कंप्लीट करेंगे। ध्यान रहे, इसके पहले भी मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कराई हूँ, पूरा फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, पूरा केमिस्ट्री का और पूरा बायोलॉजी का, साइंस का टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कराया जा चुका है। लेकिन आज के इस वीडियो में जो हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे ना, ये वैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो कि आप लोगों के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, यानी कि रिपीट होने वाले क्वेश्चन है, ये बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है ये। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा और ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप लोग स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखिएगा और एक भी क्वेश्चन आप लोग को मिस नहीं करना है। हर एक क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड होना चाहिए। पूरा ये निचोड़ निकाल कर, जो साइंस का बुक है ना, पूरा निचोड़ निकाल कर ये देखा गया है कि कौन कौन से क्वेश्चन आप लोगों के प्रीवियस ईयर में बार बार पूछे गए हैं, यानी कि कौन कौन से वो क्वेश्चन है जो कि रिपीट होते हैं और कौन कौन से क्वेश्चन आप लोग के इस बार एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, और तब ये सारा क्वेश्चन तैयार किया गया है, ठीक है ना। तो टोटल साइंस का हम लोग मस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। और एक और खुशी की बात यह है कि इसका पीडीएफ भी आप लोगों को फ्री में Telegram पर डाल दिया जाएगा। अगर आप लोग Telegram से जुड़े हैं तो खैर कोई दिक्कत ही नहीं है, आप लोग आराम से डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन जो लोग Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, अगर आप लोग को ढूंढने में परेशानी हो रही है, दिक्कत हो रही है, तो फिर Telegram चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है। आप लोग आसानी से लिंक पर क्लिक करके Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, ज्वाइन कर लीजिएगा। और वहाँ पर आप लोगों को आज के इस वीडियो में जितना भी साइंस का must VVI objective question complete करेंगे, इसका पीडीएफ फ्री में डाल दिया जाएगा, आप लोग आसानी से डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले जैसा कि आप लोग जानते हैं क्या करना होता है, तो लाइक शेयर करना होता है। स्टार्टिंग में ही आप लोग जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर कर दें, ताकि जब हम लोग क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे तो फिर हम लोग उसी दुनिया में खो जाएंगे, क्वेश्चन आंसर की दुनिया में ही खो जाएंगे। तो उससे पहले आप लोग लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके, वैसे तो लाइक तो एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें, ताकि सभी लोग और सभी स्टूडेंट इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो, ठीक है ना। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. तो यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और देखिए ये जो पीडीएफ है ना, ख़ास तौर से आप लोगों के लिए स्पेशली बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में बनाया गया है। मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि इसमें क्या ख़ास बात है। सबसे पहले तो देखिए लिखा है Gyapan academy, फिर class tenth physics VVI objective question का ये पीडीएफ है। ये तो खैर आप लोग जानते हैं, हमारे द्वारा ये तैयार किया गया है।
इसमें जो खास बात ये है ना, वो ये है, देखिए आगे क्या लिखा है, class tenth physics marathon video. मतलब कि ये क्लास टेंथ के फिजिक्स का वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने से पहले अगर आप चाहते हैं कि मैं एक ही वीडियो में पूरा फिजिक्स कंप्लीट कर लूँ, मेरे पूरा फिजिक्स का ऑल चैप्टर कंप्लीट हो जाए, तो फिर उसके लिए आप जैसे ही ये लिंक पर क्लिक करेंगे, देखिए लिखा है ना class tenth physics marathon video, ये इस लिंक पर क्लिक करेंगे, आप लोगों को क्या होगा कि जैसे इस लिंक पर क्लिक करेंगे वीडियो चलना स्टार्ट हो जाएगा और उस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के फिजिक्स का पूरा चैप्टर कंप्लीट कराई हूँ मात्र एक वीडियो में, ठीक है ना। तो ये इससे फ़ायदा है कि आप लोगों को फिजिक्स का marathon वीडियो दूसरे जगह ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी पीडीएफ में पूरा फिजिक्स का marathon वीडियो डाल दिया गया है। यानी कि marathon वीडियो का मतलब क्या, एक ही वीडियो में पूरा फिजिक्स कंप्लीट, ठीक है ना। तो ये वीडियो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो लिंक पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। टेंशन मत लीजिए, घबराइए मत, ठीक है, आप लोग धैर्य रखिए। ये जो पीडीएफ है टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा, आप लोग आसानी से ले सकते हैं फ्री में, एक भी पैसा नहीं लगेगा, फ्री में आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ टेलीग्राम पर अगर आप लोग जुड़े हैं तो। तो अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है। Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, जुड़ जाए फटाफट और इस पीडीएफ को ज़रूर डाउनलोड करके प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है ना। देखिए अब क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोग के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है कि दंत विशेषज्ञ मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग करता है। वीवीआई क्वेश्चन है, बताइए। जो डेंटिस्ट होता है वो मरीज के दांतों को बड़ा प्रतिबिंब, मरी-, मरीज के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए किस दर्पण का यूज़ करता है। जो दर्पण वस्तु को बड़ा करके दिखाता है वो है अवतल दर्पण। तो option number A is the correct answer हो जाएगा ना। डेंटिस्ट जो होता है वो अवतल दर्पण का यूज़ करता है मरीज़ के दांतों को जो है ना बड़ा करके देखने के लिए। आगे बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन कि निर्वात में प्रकाश की चाल है। देखिए यहाँ पर छाल टाइप हो गया है बट कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग तो समझदार हैं, समझते हैं। यहाँ पर क्या रहेगा, चाल रहेगा, प्रकाश की चाल, ठीक है। निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है आप लोगों को खैर पता ही है, three into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड, यानी कि तीन, तीन गुणे दस का पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड जो होता है प्रकाश की चाल निर्वात में होता है। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, ये सारा तो इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है, वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो सारा का सारा टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है, आप लोगों को पूरा अंत तक देखना है, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। टोटल हंड्रेड वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि आप लोग के प्रीवियस ईयर में बार बार रिपीट हुए हैं और बार बार पूछे गए हैं आप लोग के एग्जाम में, तो ध्यान से देखिएगा, देखिएगा आप लोग को एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है, हर एक क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन है कि पतले लेंस की आवर्धन क्षमता होती है, पतले, पतले लेंस की आवर्धन क्षमता कम होती है। Option number A is the correct answer. Question number four है कि इनमें से कौन दर्पण का सूत्र है, यानी कि दर्पण सूत्र आप लोग को बताना है। One by V plus one by U is equal to one by F. देखिए कौन से ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहा है, इसको धीरे से टिक करना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे? ये भी वीवीआई क्वेश्चन है। देखिए ये सारा क्वेश्चन तो वीवीआई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ही है, लेकिन इसमें भी जो मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है तो समझिए कि उसको आप लोगों को दिमाग से बाहर निकालना ही नहीं है, वो मस्ट वीवीआई है, ठीक है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल lens. Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि किसी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन का एसआई मात्रक क्या है। आवर्धन का एसआई मात्रक बताना है, आप लोग बताइए आवर्धन का एसआई मात्रक होता है एम बराबर वी बटा यू होता है, ठीक है। तो यहाँ पर तो आवर्धन का कोई मात्रक ही नहीं होता है, यानी कि ये क्या है, मात्रक विहीन है। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात कि दो वक्रीय पृष्ठों से घिरे ठोस माध्यम को क्या कहते हैं? तो हम कहते हैं गोलीय लेंस। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि उत्तल लेंस में बना प्रतिबिंब होता है, उत्तल लेंस में जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है आप लोगों को बताना है। तो वो वास्तविक और उल्टा होता है, रियल में किरणें मिलती हैं उत्तल लेंस में और उल्टा प्रतिबिंब बनता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि सोलर कुकर में प्रयोग किया जाता है कौन से दर्पण का? तो अवतल दर्पण का। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस कि अवतल लेंस का आवर्धन एम बराबर होता है, क्या होता है? वी बटा यू ना, कौन से ऑप्शन में दिखाई दे रहा है? तो ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहा है, इसको धीरे से टिक करना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि गोलीय दर्पण में फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध होता है, एफ बराबर आर बाई टू, कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? एफ बराबर आर बाई टू, एक मिनट रुक जाएं। जी हाँ, देखिए यहाँ पर एफ बराबर, देखिए फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच जो संबंध होता है वो होता है एफ बराबर आर बाई टू, लेकिन हम इसको इस तरह से भी तो लिखते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो आर बराबर टू एफ भी तो लिख सकते हैं। तो देखिए आर बराबर टू एफ दिया है तो इसको टिक कर दीजिए, ठीक है, या तो ये दिया रहेगा नहीं तो ये दिया रहेगा, ठीक है। तो आप लोगों को जो भी ऑप्शन में जिस तरह से दिखाई दे उसको टिक कर देना है, फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध को दर्शा देना है। आगे बढ़ते हैं, बारह नंबर प्रश्न है कि एक उत्तल लेंस होता है, उत्तल लेंस जो होता है वो किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा होता है और किनारे किनारों में पतला होता है। तेरह नंबर प्रश्न है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं? ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम और परावर्तन के भी दो नियम। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, आप लोग जानते हैं साइन आई बटा साइन आर. क्या होगा सही जवाब? Option number A, sine I by sine R दिया है ना, तो ये हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है, सर्च लाइट का जो परावर्तक सतह होता है वो होता है अवतल।
अगला प्रश्न है कि दाढ़ी बनाने में कौन से दर्पण का प्रयुक्त, कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो दाढ़ी बनाने के लिए जो दर्पण का यूज़ किया जाता है वो किया जाता है अवतल दर्पण का, क्योंकि अवतल दर्पण किसी भी वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाकर दिखाता है ना, यानी कि उसमें बड़ा प्रतिबिंब बनता है, इस वजह से दाढ़ी बनाने के लिए अवतल दर्पण का यूज़ होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कि लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है? तो लेंस में मुख्य फोकस की संख्या आप लोग जानते हैं दो होती है, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है। परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है कि आपतन कोण बराबर होता है परावर्तन कोण के, ठीक है, यानी कि देखिए कौन से, सॉरी, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। जी हाँ, option number A is the correct answer. सही तो है, सही ऑप्शन में दिया है। यहाँ परावर्तन के नियम से पूछा है तो परावर्तन के नियम से हमें यही पता चलता है ना कि आपतन कोण बराबर क्या होता है, परावर्तन कोण। तो option number A is the correct answer, angle I is equal to angle R. Question number nineteen है कि सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? तो उपयोग होता है उत्तल लेंस का। Option number D is the correct answer. अगला प्रश्न है बीस नंबर कि फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक होता है। उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि साइड मिरर के रूप में प्रयुक्त होता है। जी हाँ, जो मोटरसाइकिल का या फिर मोटर गाड़ी का साइड मिरर होता है उसमें कौन से दर्पण का यूज़ होता है, कौन सा दर्पण प्रयुक्त हुआ रहता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी उत्तल दर्पण, क्योंकि उत्तल दर्पण किसी भी वस्तु को छोटा करके दिखाता है ना, उसमें छोटा प्रतिबिंब बनता है, इस वजह से गाड़ियों के साइड मिरर में उत्तल दर्पण का यूज़ होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर ट्वेंटी टू कि किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है? तो उत्तल दर्पण से। उत्तल दर्पण से हमेशा वस्तु जो है ना, वस्तु का छोटा प्रतिबिंब हमें देखने को मिलता है। तो option number B will be the correct answer. अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? तो वो है मिट्टी। मिट्टी को लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त ही नहीं किया जा सकता है। Next question, question number twenty four कि उत्तल लेंस की क्षमता होती है। उत्तल लेंस की क्षमता होती है धनात्मक, और अवतल लेंस की क्षमता बता दें आप लोग कमेंट में। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है डायोप्टर, और कहीं कहीं मीटर इनवर्स भी देता है कभी कभी ऑप्शन में। तो अगर मीटर इनवर्स इनवर्स भी दिया रहे, डायोप्टर ना दिया रहे तो इसको टिक कर दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है? तो मोटर कार के हेडलाइट में अवतल दर्पण का यूज़ होता है। Option number C will be the correct answer. ये याद रखिएगा क्वेश्चन, मोटर कार के साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण और हेडलाइट के रूप में अवतल दर्पण, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है सॉरी ट्वेंटी फाइव में बोल रही हूँ, ट्वेंटी सेवन है कि प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है, यानी कि प्रकाश की चाल कम होती है किस चीज़ में? ऑप्शन ए में है निर्वात में, बी में है जल में, सी में है वायु में, डी में है कांच में। इन चारों को कंपैरिजन करके आप लोगों को बताना है कि किसमें प्रकाश का वेग सबसे कम होता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, कांच में प्रकाश की जो चाल होती है वो सबसे कम होती है। ठीक है, इन सभी तीनों ऑप्शन की अपेक्षा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि प्रकाश की किरण गमन करती है। ये तो बच्चा भी बता सकता है कि प्रकाश की किरण जो होती है वो सीधी रेखा में गमन करती है। तो option number A will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि तारों के टिमटिमाने के, एक मिनट, तारों के टिमटिमाते प्रतीत होने का कारण है। कारण आप लोगों को बताना है कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं। ऑप्शन ए में है वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण, बी में है वायुमंडलीय वर्ण विक्षेपण के कारण, सी में है वायुमंडलीय प्रकीर्णन के कारण और डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। मैं आप लोग को पढ़ाई भी हूँ, तारे टिमटिमाते हुए नजर आते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन है कि एंगस्ट्रॉम का मान क्या होता है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब होगा दस का पावर माइनस दस। देखिए यहाँ पर ऊपर माइनस दस रहेगा इस तरह, दस का पावर माइनस दस मीटर, ये होता है एक एंगस्ट्रॉम का मान। ठीक है, एक मिनट जरा मैं लिख भी दूँ। देखिए एक एंगस्ट्रॉम का मान होता है दस का पावर माइनस दस मीटर। यहाँ पर, यहाँ पर नहीं रहेगा, यहाँ पर रहेगा। ठीक है, option A is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि प्रिज्म से प्रकाश की कौन सी परिघटना घटती है? तो वो वर्ण विक्षेपण होता है ना, प्रिज्म से प्रकाश का वर्ण विक्षेपण ही होता है। प्रकाश जो है ना सात रंगों में विभक्त हो जाती है और इसी घटना को वर्ण विक्षेपण कहा जाता है। और याद रखिएगा सातों रंग को जिस पर्दे पर उतारा जाता है उसको कहते हैं हम लोग स्पेक्ट्रम, यानी कि वर्णपट। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर कि लाल गुलाब को हरे प्रकाश में देखा जाए तो यह कैसा प्रतीत होगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा काला। लाल गुलाब गुलाब को हरे प्रकाश में देखा जाए तो वो काला प्रतीत होगा। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि इनमें से कौन व्यक्ति नेत्रदान कर सकता है? ऑप्शन ए में है संक्रामक रोग से पीड़ित, बी में है मधुमेह का रोगी, सी में है दमे का रोगी और डी में है बी एवं सी दोनों, यानी कि मधुमेह का रोगी तथा दमे का रोगी। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा, मधुमेह का रोगी और दमे का रोगी जो है ना नेत्रदान कर सकता है। और वैसे भी नेत्रदान में किस चीज़ का दान, पूरा आँख निकाल कर नहीं दान कर दिया जाता है। नेत्र का जो आँख का जो होता है ना, सिर्फ कॉर्निया, बाहर का जो झिल्ली होता है वो निकाल कर दान किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि मानव नेत्र दो हैं अतः इनका दृष्टि क्षेत्र होगा। मैं आप लोगों को बताई थी कि दोनों यहाँ पर बता दिया है मानव नेत्र दो है, यानी कि दोनों आंखों का आप लोगों को दृष्टि क्षेत्र बताना है। तो दोनों आंखों का जो दृष्टि क्षेत्र होता है वो होता है एक सौ अस्सी डिग्री, यानी कि एक सौ अस्सी डिग्री तक की तक क्षेत्र तक के वस्तुओं को हम दोनों आंखों से देख सकते हैं। और अगर बात की जाए एक आँख की, तो एक आँख से हम केवल 150 डिग्री तक के वस्तुओं को देख सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 है कि अबिंदुकता नेत्र दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में किस तरह के लेंस से दोष का निवारण होता है। यानी कि यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछने का मतलब ये है कि अबिंदुकता नेत्र दोष वाले जो व्यक्ति होते हैं उनके चश्मे में कौन सा लेंस होता है। ऑप्शन ए में है अवतल लेंस, बी में है बेलनाकार लेंस, सी में उत्तल लेंस और डी में है द्विफोकसी लेंस। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, बेलनाकार लेंस का यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि वस्तु को हटा लेने के बाद भी नेत्र पटल पर प्रतिबिंब कितने सेकंड तक रहता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक बटा दस सेकेंड, थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एक बटा दस सेकेंड जो है ना, वस्तु को हटा लेने के बाद भी नेत्र पटल पर प्रतिबिंब रहता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि आँख में प्र, आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। यानी कि आँख में जब प्रकाश प्रवेश करती है तो उसकी मात्रा को नियंत्रित कौन करता है? तो उसकी मात्रा को नियंत्रित करता है परितारिका यानी कि iris. Option number A is the correct answer. अगला प्रश्न है कि नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन होता है। कहाँ अपवर्तन होता है? ऑप्शन ए में है नेत्रोद अंतर अंतरपृष्ठ पर, बी में है अभिनेत्र के अंतरपृष्ठ पर, सी में कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि पुतली के साइज को नियंत्रित करने वाला गहरा पेशीय डायफ्राम क्या कहलाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, परितारिका। ठीक है, पुतली को साइज को नियंत्रित करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, चालीस नंबर प्रश्न है कि आँख की पुतली किस प्रकार कार्य करती है? आँख की पुतली जो होती है वो परिवर्ती द्वारक की भांति कार्य करती है। अगला प्रश्न कि नेत्र गोलक का व्यास लगभग होता है। नेत्र गोलक का व्यास आप लोगों को बताना है, रेडियस, सॉरी रेडियस में बोल रही हूँ, डायमीटर। तो नेत्र गोलक का जो व्यास होता है याद रखिएगा 2.3 centimetre. Option number A is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 है कि विद्युत सिग्नल कौन उत्पन्न करता है? तो विद्युत सिग्नल उत्पन्न उत्पन्न करता है प्रकाश सुग्राही। ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? तो एक साधारण प्रिज्म जो होता है ना वो पांच सतहों से घिरा रहता है। दो आयताकार और सॉरी दो आयताकार मैं बोल रही हूँ, दो त्रिभुजाकार और तीन आयताकार सतहों से घिरे पृष्ठ को हम लोग प्रिज्म कहते हैं। यानी कि दो त्रिभुजाकार हो गया और तीन आयताकार हो गया, टोटल मिलाकर कितने सतह हो गए? तो पांच सतह हो गए। तो option number C is the correct answer. Question number forty four है कि मानव नेत्र में उपस्थित लेंस है, कौन सा लेंस होता है? उत्तल लेंस, ये तो खैर आप लोग जानते ही होंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस दृष्टि दोष में नेत्र को क्रिस्टलीय लेंस धुंधला अपारदर्शी हो जाता है? यानी कि नेत्र का जो क्रिस्टलीय लेंस है, नेत्र में जो उत्तल लेंस होता है, नेत्र लेंस होता है, वो धुंधला और अपारदर्शी होता है। तो हो जाता है तो कौन सा दोष देखने को मिलता है आँख में, मतलब उस दोष को क्या कहते हैं? तो जब क्रिस्टलीय लेंस, आँख का लेंस धुंधला और अपारदर्शी हो जाता है ना, तो समझिए कि आपको क्या हो गया है, आपको हो गया है मोतियाबिंद। तभी आपको हर चीज़ धुंधला दिखाई देगा, डबल या फिर ट्रिपल दिखाई देगा, ठीक है। या फिर आप जो है ना, आप आपका जो आँख का पुतली है वो धीरे धीरे सफ़ेद होने लगता है, ठीक है। तो ये देखने को मिलता है मोतियाबिंद में। तो नेत्र को क्रिस्ट नेत्र का जो क्रिस्टलीय लेंस धुंधला और अपारदर्शी हो जाता है, इसका मतलब नेत्र में क्या हो गया है, मोतियाबिंद दोष हो गया है, यानी कि ये दृष्टि दोष हो गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है कि किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को कहा जाता है। तो कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को कहा जाता है, जैसा कि मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, क्या कहा जाता है? जी हाँ, टिंडल प्रभाव कहा जाता है, टिंडल इफेक्ट। और इसकी खोज जो है ना टिंडल नामक वैज्ञानिक ने ही किया था। आगे बढ़ते हैं, फोर्टी सेवन नंबर प्रश्न है कि श्वेत रंग कितने रंगों के मेल से बना हुआ है? ये तो बच्चा भी जानता है कि सात रंगों से क्या बना हुआ है, श्वेत रंग बना हुआ है। आगे बढ़ते हैं, दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? ये भी आप लोग जानते हैं, लाल रंग का ना, तो option number B is the correct answer. लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है, इसी वजह से लाल रंग का उपयोग खतरे के संकेत में भी किया जाता है, क्योंकि दूर से ही लाल रंग हमें दिख जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है कि नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है? तो ज़रा दृष्टि दोष उत्पन्न होता है। फटाफट आगे बढ़ते हैं, चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? वीवीआई क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, काला, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि ज़रा दूरदर्शिता से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? तो जिस व्यक्ति को ज़रा दूरदर्शिता जैसा दोष हो गया हो आँख में, तो उस तरह के व्यक्ति के उपचार के लिए उस व्यक्ति के लेंस में डाला जाता है बाईफोकल लेंस, यानी कि उसमें अवतल और उत्तल दोनों लेंस डाला जाता है ताकि दोनों जगह की वस्तुओं को वो फोकसित कर सके, दूर की भी और नज़दीक की भी। इसी वजह से इसको क्या कहते हैं, बाईफोकल लेंस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 52 है कि एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट तथा दूर बिंदु क्रमशः होते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 25 सेंटीमीटर एवं अनंत। यहाँ से दो क्वेश्चन पूछ सकता है, या तो पूछेगा कि एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट जो स्वस्थ मानव नेत्र के लिए जो सबसे निकट की सबसे स्पष्ट दर्शन की जो निकटतम दूरी होती है, यानी कि स्पष्ट देखने के लिए सबसे निकटतम दूरी जो होती है वो कितनी होती है, तो वो होती है 25 सेंटीमीटर। यानी कि हम लोग 25 सेंटीमीटर तक की वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं। अगर 25 सेंटीमीटर से और नज़दीक लाए तो हम लोग उतना स्पष्ट नहीं देख सकते हैं, साफ-साफ नहीं देख सकते हैं। इसी वजह से कहा जाता है कि स्पष्ट दर्शन की जो न्यूनतम दूरी है, यानी कि एक स्वस्थ मानव नेत्र जो जितने निकट की वस्तुओं को देख सकता है ना न्यूनतम, वो है 25 सेंटीमीटर, यानी कि 25 सेंटीमीटर की न्यूनतम वस्तुओं को वो देख सकता है। ठीक है, अगर बात करें दूर बिंदु की, यानी कि कितना दूर तक वो देख सकता है, अधिकतम कितना दूर, तो वो है अनंत, यानी कि वो जितना दूर हो सके, मतलब हम इसकी कोई लिमिट तो नहीं है ना कि हम यहाँ तक देख सकते हैं, दूर जितना ज़्यादा हो हम लोग उतना अनंत तक हम लोग देख सकते हैं। तो निकट स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम निकटतम दूरी या फिर न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर, और अगर दूर दूरी की बात की जाए कि अधिकतम दूरी कितनी है तो वो है अनंत, हम लोग अनंत तक देख सकते हैं, जितना हो सके उतना दूर तक देख सकते हैं। इसमें मतलब दूर की वस्तु देखने में कोई लिमिटेशन नहीं है, कोई बाउंडेशन नहीं है, लेकिन निकटतम कितना होगा 25 सेंटीमीटर। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग के एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 53 है कि श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब जो रंग सबसे अधिक विचलित होता है वह है, यानी कि जो रंग सबसे अधिक विचलित होता है, अपने रास्ते से सबसे अधिक हट जाता है, उस, उस रंग का नाम बताना है, वो कौन सा रंग है, तो वो है बैंगनी रंग। Option number C is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कि नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है। ऑप्शन ए में है निकट दृष्टि दोष, बी में है दूर दृष्टि दोष, सी में है जरा दूरदर्शिता और डी में है इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दूरदृष्टि दोष में क्या होता है, फोकस दूरी अधिक हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 55 है कि नेत्र में किसी वस्तु का बना प्रतिबिंब होता है। जो आंख में प्रतिबिंब बनता है ना वस्तु का, याद रखिएगा वो वास्तविक उल्टा तथा छोटा होता है। Option number C is the correct answer. Important समझते हुए मैं आप लोगों को जब पढ़ा रही थी तो बताई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 है कि मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। ये भी तो एकदम हलवा क्वेश्चन है, इसका सही जवाब क्या होगा, रेटिना या फिर दृष्टिपटल, बात एक ही है, रेटिना इंग्लिश हो गया, दृष्टिपटल हिंदी हो गया। क्वेश्चन नंबर 57 है कि हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह है, वह कितना होता है, 220 वोल्ट का विभवांतर और 50 हर्ट्ज की आवृत्ति। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा होती, यानी कि एसी करंट होता है। क्वेश्चन नंबर 58 है कि ओम के नियम में अचर राशि क्या है, यानी कि किसको नियत रखा जाता है, किसको चेंज नहीं किया जाता है, तो वो है ऑप्शन नंबर बी। ओम के नियम के अनुसार अगर तापमान को नियत रखा जाए, टेम्परेचर को नियत रखा जाए, तो जो उस तार से प्रवाहित होने वाली धारा है वो समानुपाती होगी किसके, विभवांतर के, आई समानुपाती वी, ठीक है ना, यही है ओम का नियम। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 59 है कि लेड सल्फ्यूरिक, लेड सल्फ्यूरिक अम्ल सेल का उपयोग होता है।
Option number C, A and B दोनों, यानी कि ऑटोमोबाइल में और औद्योगिक कार्यों में। साठ नंबर प्रश्न की निम्न में से किसका अर्थ जल होता है? तो हाइड्रो का अर्थ जल होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है कि ताप बढ़ने पर चालक का प्रतिरोध क्या होता है? ऑप्शन ए में बढ़ता है, बी में घटता है, सी में बढ़ता है, घटता नहीं है और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, बढ़ता है। ताप बढ़ने पर चालक चालक का प्रतिरोध बढ़ता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है कि अर्धचालक का ताप बढ़ने पर उसका प्रतिरोध क्या होता है? अर्धचालक का यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो अर्धचालक का जो प्रतिरोध होता है वो ताप बढ़ने पर घटता है। घटता है? जी नहीं, सुनिए यहाँ पर ध्यान से। चालक का जो प्रतिरोध होता है वो ऑप्शन नंबर सिक्सटी, इसका तो ताप बढ़ने पर चालक का प्रतिरोध जो होता है ना, वो अगर बात करें चालक की तो चालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने पर घटता है, और अगर बात करें अर्धचालक की तो अर्धचालक जो होता है ना, इसका ताप पर कोई मतलब प्रभाव ही नहीं पड़ता है, यानी कि अर्धचालक का ताप बढ़ने पर प्रतिरोध अपरिवर्तनीय रहता है, यानी कि ताप बढ़ने पर अर्धचालक का प्रतिरोध अपरिवर्तनीय होता है, यानी कि ना तो बढ़ता है ना ही घटता है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है कि यदि चांदी के तार का ताप बढ़ाया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होगा? अगर चांदी के तार का ताप बढ़ा दिया जाए तो उसका प्रतिरोध, जी हाँ, बेशक बढ़ेगा। Option number A is the correct answer, sixty three का ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, आप लोग जानते हैं एक दशमलव छः गुणे दस का पावर उन्नीस, वन नाइन कूलम्ब, ठीक है ना, माइनस रहेगा one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है, माइनस रहेगा, ध्यान से देखकर लगाइएगा, ऑप्शन में माइनस देता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है कि कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र से संयोजित है, यदि बल्ब से 0.50 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो बल्ब की शक्ति होगी, यानी कि P बताना है, शक्ति, पावर। ऑप्शन ए में है 100 वाट, बी में है 120 वाट, सी में 105 वाट और डी में है 110 वाट। ये आप लोग कैलकुलेशन करेंगे फार्मूला से, फार्मूला मैं आप लोगों को भी बताई हूँ और पढ़ाई थी, वहाँ पर एकदम इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी। इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी 110 वाट। फार्मूला से निकालेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है कि एक माइक्रो एम्पियर बराबर कितना है? एक माइक्रो एम्पियर बराबर कितना होता है? तो वो होता है दस का पावर माइनस सिक्स, दस का पावर रहेगा माइनस सिक्स एम्पियर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन कि एक किलो वाट घंटा का व्यवहारिक मात्रक क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही जवाब होगा यूनिट। एक किलो वाट घंटा बराबर क्या होता है? एक यूनिट।
मतलब एक, सॉरी यहाँ पर एक किलो वाट घंटा का व्यवहारिक मात्रक क्या होता है? यूनिट होता है। Option number A is the correct answer. Question number sixty eight है कि एक जूल का मान होता है, तो एक जूल का मान होता है zero point two four calorie. अगला प्रश्न है कि ऊर्जा का एसआई मात्रक, ये तो सबको ही जानता है, ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा संबंध सत्य है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, वी बराबर I R. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, सेवेंटी वन नंबर की विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है जनित्र, यानी कि जनित्र जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है कि एक हॉर्स पावर यानी कि अश्वशक्ति बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट होता है ना। देखिए ऑप्शन नंबर ए में ही दिया है सात सौ छियालीस वाट, इसको धीरे से टिक कीजिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है कि विद्युत हीटर की कुंडली में किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नाइक्रोम के तार का प्रयोग किया जाता है। ये भी मैं आप लोग को एकदम ज़बरदस्त ऑल चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोग पढ़े हैं, पूरा marathon वीडियो देखे हैं तो ये सारा क्वेश्चन आप लोग के लिए एकदम हलवा लग रहा होगा। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है कि विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं, विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं नरम लोहे के, नरम लोहा ही तो डाला जाता है परिनालिका में। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन की एक वोल्ट कहलाता है, एक वोल्ट कहलाता है जूल प्रति कूलम्ब। अगला प्रश्न कि किलोवाट घंटा मात्रक है, किस चीज़ का मात्रक है किलोवाट घंटा? तो विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। Option number C will be the correct answer. अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सेवेंटी सेवन कि जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होते हैं। गतिशील कण कौन से होते हैं? इलेक्ट्रॉन ही ना होते हैं ना, यानी कि इलेक्ट्रॉन ही तो गति करते हैं ना। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सेवेंटी एट कि निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? ऑप्शन ए में है सल्फर, बी में है प्लास्टिक, सी में आयोडीन और डी में है ग्रेफाइट। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ग्रेफाइट जो है ना विद्युत का सुचालक है। अगला प्रश्न है कि आवेश का एसआई मात्रक होता है, ए में है वोल्ट, बी में है ओम, सी में है जूल और डी में है कूलाम। तो आवेश का एसआई मात्रक होता है कूलाम। सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न कि सेल के विद्युत वाहक बल का मात्रक होता है, विद्युत वाहक बल का भी मात्रक आप लोगों को पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी होगा वोल्ट। चाहे विभवांतर बोले, याद रखिएगा, चाहे विभवांतर का मात्रक पूछे या फिर विभव का मात्रक पूछे या फिर विद्युत वाहक बल का मात्रक पूछे, तीनों का मात्रक क्या होता है? वोल्ट ही होता है। और याद रखिएगा विभवांतर को वोल्ट मीटर से मापा जाता है और आवेश का एसआई मात्रक जो होता है वो कूलाम्ब होता है। विद्युत धारा का एसआई मात्रक याद रखिएगा, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है एम्पियर, जिसको ए से सूचित किया जाता है। और विद्युत धारा मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? एमीटर कहते हैं। और विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? वोल्ट मीटर कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आवेश का एसआई मात्रक कूलम्ब, जिसको सी से सूचित किया जाता है, और आवेश को क्यू से सूचित किया जाता है। यहाँ तक तो 80 क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और मात्र 20 क्वेश्चन बचा हुआ है। स्किप नहीं करना है आप लोगों को, हर एक क्वेश्चन को देखना है और उस पर कमांड करना है। एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होना चाहिए, क्योंकि टोटल मात्र 100 ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। अब हम लोग अपने मंजिल के बहुत करीब है, बहुत जल्द 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट होने वाला है। इक्यासी नंबर क्वेश्चन पर हम लोग आ चुके हैं। क्वेश्चन है कि टंगस्टन निम्नलिखित में से किस ताप पर पिघलता है? तो जो टंगस्टन होता है ना, वो 3500 डिग्री सेल्सियस से ऊपर टेम्परेचर होना चाहिए, तब जाकर ये पिघलता है। और विद्युत बल में इसी का प्रयोग किया जाता है, टंगस्टन का। विद्युत शक्ति का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? तो विद्युत शक्ति का ऐसा ही मात्रक होता है वाट, ठीक है, और उससे बड़ा किलोवाट, फिर गीगावाट, फिर किलोवाट, मतलब watt, kilowatt, megawatt, gigawatt, terawatt, इस तरह होते जाता है। क्वेश्चन नंबर 83 है कि वोल्ट प्रति एम्पियर प्रदर्शित करता है, तो वो ओम को प्रदर्शित करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। माइकल फैराडे थे एक प्रसिद्ध, ऑप्शन ए में खगोल शास्त्री, बी में भौतिक शास्त्री, सी में रसायन शास्त्री और डी में भूवैज्ञानिक। तो माइकल फैराडे जो थे ना, वो एक भौतिक शास्त्री थे, तो option number B is the correct answer. अगला प्रश्न है कि डायनेमो के द्वारा बदला जाता है। ऑप्शन ए में है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, बी में चुंबकीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सी में है गतिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में और डी में है स्थितिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। डायनेमो यानी कि जनरेटर की ही बात की जा रही है। दिष्ट धारा जनित्र को क्या कहते हैं? डायनेमो कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, क्योंकि जनरेटर जो होता है वो यांत्रिक ऊर्जा को ही विद्युत ऊर्जा में बदलता है ना, यानी कि हम लोग यांत्रिक ऊर्जा देते हैं, ठीक है ना, वो मशीन चलता है, जिसकी वजह से हमें मिलता है क्या, विद्युत विद्युत धारा मिलती है, यानी कि विद्युत यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि विद्युत मोटर के द्वारा बदला जाता है। अब विद्युत मोटर के द्वारा किसको किस चीज़ में बदला जाता है, कौन से ऊर्जा को कौन से ऊर्जा में बदला जाता है, ये भी याद रखिएगा। ये सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन दोनों में से कोई ना कोई एक क्वेश्चन ज़रूर पूछेगा। या तो पूछेगा कि विद्युत मोटर के द्वारा बदला जाता है किसको किस चीज़ में, तो विद्युत मोटर के द्वारा विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। इन दोनों क्वेश्चन में से एक ज़रूर पूछेगा, या तो डायनेमो के द्वारा पूछेगा, नहीं तो विद्युत मोटर के द्वारा पूछेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 87 है कि निम्नलिखित पदार्थों में कौन चुंबकीय पदार्थ नहीं है। ऑप्शन ए में तो है लोहा, बी में है निकल, सी में है पीतल और डी में है कोबाल्ट। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी पीतल। Option number C is the correct answer. अगला प्रश्न है कि पृथ्वी का विभव होता है। पृथ्वी का विभव जो होता है ना वो शून्य होता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है टेस्ला।
क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, नब्बे नंबर प्रश्न पर हम लोग आ चुके हैं और मात्र दस क्वेश्चन बचा हुआ है। आप लोग को वीडियो को स्किप नहीं करना है, हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, सुनना है और समझना है और आंसर याद करते चलना है। और मात्र दस क्वेश्चन है, अब हम लोग कंप्लीट ही करने वाले हैं टोटल। अब मंजिल के हम लोग बहुत करीब हैं। विद्युतमय तार के किस रंग, विद्युन्मय तार किस रंग का होता है? तो विद्युन्मय तार जो होता है वो होता है लाल रंग का। विद्युन्मय तार मतलब क्या? लाइव वायर, जो दिन जिसको जिंदा तार भी कहा जाता है, विद्युन्मय तार भी कहा जाता है, लाइव वायर भी कहा जाता है, फेज तार भी कहा जाता है, मेन तार भी कहा जाता है, जो भी हो इसको किस रंग से दिखाया जाता है? लाल रंग का ये तार होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 91, इक्यानवे नंबर प्रश्न है कि विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी होती है? तो विद्युत बल्ब जो होती है ना, उसमें ऐसी गैस भरी होती है जो किसी से क्रिया नहीं करे, यानी कि निष्क्रिय निष्क्रिय गैस भरी जाती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि लघुपतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है। तो लघुपतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, यानी कि बहुत अधिक बढ़ जाता है, क्योंकि प्रतिरोध जो होता है वो शून्य हो जाता है, इसी वजह से धारा का मान क्या हो जाता है? अनंत हो जाता है, यानी कि बहुत अधिक बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, डायनेमो का सिद्धांत आधारित है। डायनेमो जो है ना, ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित है, तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो विद्युत फ्यूज जो है वो विद्युत धारा के उष्मीय सिद्धांत पर कार्य करता है। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। पंचानवे नंबर प्रश्न है कि तारापुर नाभ नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र में। फटाफट आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 96 है कि भारत का पवन ऊर्जा द्वारा विद्युत उत्पादन करने वाले देशों में कौन सा स्थान है? यानी कि पवन ऊर्जा द्वारा विद्युत उत्पादन करने वाले देशों में भारत का कौन सा स्थान है, ये आप लोगों को बताना है। तो भारत का स्थान पांचवा है, ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, आप लोगों को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 97 है कि सौर सेल बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो सौर सेल बनाने के लिए सिलिकॉन का यूज़ किया जाता है। अगला प्रश्न है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है? ऑप्शन ए में है गंगा नदी, बी में है सतलज नदी, सी में है नर्मदा नदी और डी में है तापी नदी। तो सरदार सरोवर बांध जो है वो कौन से नदी पर बना है? तो नर्मदा नदी। Option number C is the correct answer. अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर 99 पर हम लोग पहुंच चुके हैं और मात्र एक क्वेश्चन बचा हुआ है। 99 नंबर प्रश्न है कि टिहरी बांध किस नदी पर बना है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टिहरी बांध आप लोगों को पता होना चाहिए, गंगा नदी। Option number A is the correct answer. अगला प्रश्न है जो कि लास्ट प्रश्न है 100 नंबर कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। ऑप्शन ए में है नाभिकीय ऊर्जा, सी में है, बी में है सौर ऊर्जा, सी में है कोयले से प्राप्त ऊर्जा और डी में है प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा। सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का, बताइए।
इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, सौर ऊर्जा। Option number B is the correct answer of this question. नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत सौर ऊर्जा है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है केमिस्ट्री प्लस बायोलॉजी का वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर भी लिंक डाल दिया गया है class tenth chemistry marathon video और class tenth biology marathon video. अगर आप लोग चाहते हैं कि एक ही वीडियो में पूरा केमिस्ट्री कंप्लीट कर दूं और एक ही वीडियो में पूरा बायोलॉजी कंप्लीट कर लूँ, तो ये दोनों लिंक पर आप लोग क्लिक करेंगे तो वीडियो चलना स्टार्ट हो जाएगा और आप आसानी से एक ही वीडियो में फिजिक्स और केमिस्ट्री, मतलब अलग अलग वीडियो में, एक वीडियो में फिजिक्स, एक वीडियो में केमिस्ट्री, एक वीडियो में बायोलॉजी, इस तरह करके आप तीन वीडियो में तीनों सब्जेक्ट को आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम लोग वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है। ऑप्शन ए में है उपचयन, बी में है संयोजन, सी में है अपचयन और डी में है ऊष्माशोषी। तो इसका सही जवाब होगा option number A is the correct answer, उपचयन, जिसको हम लोग ऑक्सीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं या फिर उपचयन अभिक्रिया, और अपचयन को हम लोग अवकरण अभिक्रिया कहते हैं, ये याद रखिएगा। तो श्वसन जो है ना एक तरह से ऑक्सीकरण अभिक्रिया है जिसको हम लोग उपचयन अभिक्रिया भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए कि लोहा को जिंक से लेपित करने की क्रिया को कहते हैं, यानी कि लोहा के ऊपर जब जिंक का लेपन चढ़ाया जाता है तो इस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, तो इस क्रिया को कहा जाता है गैल्वेनीकरण। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन है कि शाक सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनाना, शाक सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ऊष्माक्षेपी। ये एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर फोर है कि निम्नलिखित अभिक्रिया में अपघटन की अभिक्रिया कौन है? अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं? जिसमें कोई एक जो अणु होता है वो दो अलग-अलग, आप यूँ कह सकते हैं दो अलग-अलग प्रोडक्ट में टूट जाता है, तो उसी को क्या कहते हैं हम लोग, अपघटन अभिक्रिया भी कहते हैं, या फिर इसको एक और नाम दिया जाता है अपघटन या फिर यू वियोजन अभिक्रिया। तो वियोजन अभिक्रिया बोलिए फिर अपघटन अभिक्रिया बोलिए, बात एक ही है। तो देखिए यहाँ पर दो अलग-अलग आप यूँ कह सकते हैं अणु है, ठीक है, और ये फिर अभिक्रिया बन के दो प्रोडक्ट बना है, ये तो हो ही नहीं सकता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक अणु है, यानी कि यहाँ पर जो उस, इस अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक हैं, जब प्रोडक्ट बन रहा है तो एक ही बन रहा है, यानी कि एक अभिकारक एक ही प्रोडक्ट बन रहा है। और यहाँ पर देखिए एक अभिकारक है और यहाँ पर दो प्रोडक्ट बन रहा है, यानी कि यही एक अभिकारक है जो कि टूटकर वियोजित होकर अपघटित होकर दो अलग-अलग प्रोडक्ट को बना रहा है। तो सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, यही है वियोजन या फिर अपघटन अभिक्रिया, क्योंकि यहाँ पर एक अणु है और ये अलग-अलग दो प्रोडक्ट में टूट गया है, ठीक है, यानी कि अपघटित हो गया है। इसी वजह से इस घटना को क्या कहेंगे, इस अभिक्रिया को क्या कहेंगे, अपघटन अभिक्रिया। और संयोजन अभिक्रिया उसको कहते हैं जब अभिकारक दो से ज़्यादा हो, दो हो या फिर दो से ज़्यादा हो, और वो अभिक्रिया करने के बाद सिर्फ एक ही प्रोडक्ट दे, जैसे कि H two plus I two यहाँ पर ये है और ये अभिक्रिया के बाद सिर्फ एक ही प्रोडक्ट दे रहा है, एक ही उत्पाद बन रहा है टू एच आई, ठीक है ना। तो इसको कहेंगे हम लोग संयोजन अभिक्रिया, ठीक है। और जिसमें कोई एक अणु टूटकर दो अलग-अलग उत्पाद प्रोडक्ट का निर्माण करता है उसको कहते हैं हम लोग अपघटन अभिक्रिया। इसी वजह से option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि लिटमस विलयन जो बैंगनी रंग का रंजक होता है यह किस पदार्थ का बना होता है? तो लिटमस पेपर जो होता है वो लीचेन का बना होता है। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि निम्नलिखित में किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफ़ेदी करने के लिए किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B C A O H two, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला प्रश्न है कि कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, इसका पीएच संभवतः होगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एकदम हलवा क्वेश्चन है, एकदम आसान है। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए पाँच। कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, यानी कि वो जो विलयन है वो कैसा विलयन है, तो वो एक अम्लीय विलयन है, तभी तो नीले को लाल में बदल दे रहा है, ठीक है। सात होगा ही नहीं, आठ भी नहीं होगा, दस भी नहीं होगा। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है कि ऑक्सैलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में कौन है? तो ऑक्सैलिक अम्ल का प्राकृतिक सोर्स होता है जो वो होता है, ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन ए में है संतरा, बी में है टमाटर, सी में है सिरका और डी में है इमली। सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी टमाटर। इसी में तो ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है, तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि F E two O three plus two A L और अभिक्रिया के बाद क्या बन रहा है, L two O three plus two F E. दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है? यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया है। ऑप्शन ए में है संयोजन अभिक्रिया, बी में है द्विविस्थापन अभिक्रिया और सी में है वियोजन अभिक्रिया और डी में है विस्थापन अभिक्रिया। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी विस्थापन अभिक्रिया, ठीक है, क्योंकि F E two O three है, यहाँ पर जो है ना एफ ई टू को कौन विस्थापित कर दे रहा है, ए एल विस्थापित कर दे रहा है, यानी कि लोहे को एल्यूमिनियम जो है ना ए एल वो विस्थापित करके A L two O three बना ले रहा है और एफ ई क्या हो जा रहा है, अलग हो जा रहा है। तो इसी को क्या कहते हैं, विस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस है कि सिल्वर क्लोराइड का रंग क्या है? तो सिल्वर क्लोराइड का रंग होता है श्वेत। Option number A is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि एसिटिक अम्ल का आई यू पी ए सी नाम क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी मेथेनोइक अम्ल, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four half H two O. याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, आप लोग के एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि निम्नलिखित अम्लों में से कौन प्रबल अम्ल है? ऑप्शन ए में है लैक्टिक अम्ल, बी में है एस्कॉर्बिक अम्ल, सी में है सल्फ्यूरिक अम्ल और डी में है फॉर्मिक अम्ल। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी सल्फ्यूरिक अम्ल। कौन नहीं जानता है सल्फ्यूरिक अम्ल जो है ना, ये सबसे प्रबल अम्ल है। हमारे हाथ पर अगर गिर जाए तो ये हमारे हाथ को छेद कर बाहर निकल, मतलब छेद सकता है, सोचिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि चींटी के डंक और नेटल के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है, मेथेनोइक अम्ल। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर कि धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र है। ऑप्शन ए में है N A two C O three ten H two O, B में है N A two C O H two O, C में है N A C O three S ten H two O और डी में है N A C O four ten H two O. तो इसका सही जवाब होगा option number A N A two C O three ten H two O is the correct answer. ये धोने के, धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र है। फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है, तो शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है चौबीस कैरेट के, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि एक ग्राम सोना से कितना लंबा तार बनाया जा सकता है? एक ग्राम, देखिए ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक ग्राम सोना से याद रखिएगा दो किलोमीटर तक का लंबा तार बनाया जा सकता है। तो option number C will be the correct answer. अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठारह कि सबसे अधिक तन्य धातु कौन है? सबसे अधिक तन्य धातु जिसमें अधिक तन्यता पाई जाती है, ठीक है, यानी कि जिसको खींचकर सबसे अधिक ताना जा सकता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी सोना इज़ द करेक्ट आंसर. ये सबसे अधिक तन्य धातु है, इसमें सबसे ज़्यादा तन्यता पाई जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि खाना खाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है, खाना खाते समय मैं बोल रही हूँ, सॉरी, खाना बनाते समय, सॉरी, खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है, जो इसका मतलब है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन भी गलत टाइप हो गया है। क्वेश्चन पूछने का मतलब ये है कि खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है तो इसका मतलब क्या है? ऑप्शन ए में है भोजन पूरी तरह नहीं पका है, बी में है ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, सी में है ईंधन आर्द्र है और डी में है ईंधन पूरी तरह से जल रहा है। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, इसी वजह से बर्तन की जो नीचे की तली है वो बाहर से काली हो रही है। मतलब क्या है कि ईंधन जो है ना वो पूरी तरह से जल नहीं रहा है। तो option number B is the correct answer. और याद रखिएगा ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस है कि वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति है। सी ओ टू गैस बताना है कितना परसेंट पाया जाता है वायुमंडल में, तो आप लोगों को पता होगा सी ओ टू जो गैस है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट पाया जाता है हमारे वायुमंडल में। तो option number C is the correct answer. अगला प्रश्न है कि यहाँ पर सी एच फोर, यहाँ पर सी एच फोर, यहाँ पर गलत टाइप हो गया, सी एच फोर रहेगा यहाँ पर। सी एच फोर किसका सामान्य सूत्र है? ऑप्शन ए में है अल्काइन, बी में है एल्कीन, सी में है एल्केन और डी में है प्रोपाइल। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी एल्केन का सामान्य सूत्र है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? संगमरमर का रासायनिक सूत्र आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है C A C O three, B में M G H C O three two, C में है C A H C O three two और डी में है M G C O three two. तो इसका सही जवाब होगा option number A C A C O three, calcium carbonate is the correct answer. ठीक है ना, बाईस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न है कि चीनी का रासायनिक सूत्र क्या है? बहुत ही हलवा क्वेश्चन, सही जवाब हो जाएगा option number C is the correct answer. हालांकि देखिए यहाँ पर ब्लैंक जगह छोड़ा गया है, लेकिन इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चीनी का रासायनिक सूत्र। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है कि त्रिक का नियम निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? त्रिक का नियम जो है ना वो डोबेराइनर द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो 24 का option number B is the correct answer. 25 number question पर हम लोग आ चुके हैं। अष्टक का नियम, अष्टक का नियम निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो अष्टक का नियम जो दिया गया था वो न्यूलैंडस द्वारा दिया गया था। तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के सांस लेने और छोड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं? सांस लेने और छोड़ने की क्रिया को कहा जाता है, जी हाँ, श्वासोच्छ्वास। Option number A is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर 27 है कि पादप में जाइलम उत्तरदायी है। पादप में जो जाइलम होता है उसका काम होता है जल का वहन करना। ठीक है ना, इसका ट्रिक से भी आप लोग याद कर सकते हैं। देखिए जाइलम में स्टार्टिंग में क्या है, जौ। ठीक है, जाइलम का काम क्या है, जौ से जल का वहन करना। ठीक है, ये भी आप लोग बस सेंस होना चाहिए, याद रखने का कोई एक ट्रिक आप बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है कि कुटपाद किसमें पाया जाता है? तो सही जवाब होगा अमीबा में। अगला क्वेश्चन है कि स्टोमाटा पौधे के किस अंग में पाया जाता है? ऑप्शन ए में है तना, बी में है पत्तियों में, सी में है जड़ में और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, पत्तियों में पाया जाता है स्टोमाटा। जो छिद्र होता है ना उसी को क्या कहते हैं, स्टोमाटा कहते हैं। पत्तियों को जब आप लोग नीचे उलट कर देखेंगे तो। क्वेश्चन नंबर 30 है कि खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? ऑप्शन ए में मनुष्य में, बी में कॉकरोच में, सी में घोड़ा में और डी में है ऊँट में। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कॉकरोच में। ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि पौधों में पाया जाने वाला गाढ़ा एवं दूधिया उत्सर्जित तरल पदार्थ को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है लेटेक्स, और बी में है रेजिन, सी में है गोंद और डी में है टैनिन। तो पौधों में पाए जाने वाला गाढ़ा एवं दूधिया उत्सर्जी पदार्थ, तरल पदार्थ को हम लोग लेटेक्स ही कहते हैं। तो option number A is the correct answer, सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को याद रखिएगा नेफ्रॉन कहते हैं। ये तो किसी भी हाल में आप लोगों को भूलना नहीं है, बहुत बार पूछा जाता है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, छोटी आंत में भोजन के पाचन में निम्नलिखित में किस रस की भूमिका होती है? ऑप्शन ए में है पीत रस, बी में अग्न्याशयी रस, सी में है आंत्र रस और डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब इनमें से सभी। अच्छा, यहाँ पर डी में इनमें से सभी है। ऑप्शन ए में है पीत रस, बी में अग्न्याशयी रस, सी में है आंत्र रस और डी में इनमें से सभी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। पीत रस, अग्न्याशयी रस और आंत्र रस, ये तीनों रस की भूमिका होती है भोजन के पाचन में। ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि आमाशय में अधपचे भोजन के लेई की तरह के स्वरूप को क्या कहते हैं? लेई की तरह जब भोजन हो जाता है ना, उसको क्या कहते हैं हम लोग? जी हाँ, उसको काइम कहते हैं। ठीक है, जब हमारे पेट में, जब हम लोग चबा चबा कर खाते हैं और वो खाना पेट में चला जाता है और वो एक, एक तरह से थोड़ा अधपचा भोजन हो जाता है लेई की तरह, तो उसको हम लोग काइम कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि मस्तिष्क उत्तरदायी है। ऑप्शन ए में है सोचने के लिए, बी में हृदय स्पंदन के लिए, सी में है शरीर का संतुलन बनाने के लिए और डी में उपरोक्त सभी। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ये सभी काम के लिए मस्तिष्क जो है ना, हम लोग का ब्रेन, वो उत्तरदायी है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन कि इनमें कौन फल पकाने के लिए प्रयुक्त होता है? ऑप्शन ए में ऑक्सीन, बी में जिब्रेलिन, सी में है एथिलीन और डी में है साइटोकाइनिन। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जिब्रेलिन का काम होता है फल को पकाना, यानी कि फल को पकाने के लिए जिब्रेलिन, जिब्रेलिन होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन होता है। ऑप्शन ए में है पत्तियों द्वारा, बी में है फूलों द्वारा, सी में है तना द्वारा और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, फूलों द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि मानव मादा के जनन तंत्र का भाग नहीं है। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, शुक्रवाहिका। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि निम्नलिखित में से कौन एक लिंगी पादप का उदाहरण है? एक लिंगी पादप का उदाहरण बताना है। ऑप्शन ए में है सरसों, बी में है गुड़हल, सी में है पपीता और डी में है मटर। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, पपीता इज द करेक्ट आंसर. चालीस नंबर क्वेश्चन पर हम लोग पहुंच चुके हैं और मात्र दस क्वेश्चन बचा हुआ है। बस आप लोगों को स्किप नहीं करना है, हर एक क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड होना चाहिए। जुड़े रहिए, अब हम लोग मंजिल के बहुत करीब है, बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है। मात्र पचासी तो क्वेश्चन है।
देखिए चालीस नंबर पर हम लोग आ चुके हैं। फूलों में नर जनन, नर प्रजनन अंग होता है। ऑप्शन ए में है पुंकेसर, बी में है अंडप, सी में है वर्तिकाग्र और डी में है वर्तिका। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए पुंकेसर। फूलों में नर प्रजनन अंग पुंकेसर होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि ब्रायोफाइलम के कौन से भाग में कायिक प्रवर्धन होता है? ऑप्शन ए में है पत्तियां, बी में है जड़, सी में है तना और डी में है फूल। और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए पत्तियां। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू कि स्त्रियों के मासिक चक्र में एक परिपक्व अंडाणु किस दिन अंडाशय से बाहर निकलता है? ऑप्शन ए में अट्ठाईसवें दिन, बी में है चौदहवें दिन, सी में है बीसवें दिन और डी में है तीसवें दिन। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी चौदहवें दिन। B is the correct answer. Question number forty three है कि निम्नलिखित में कौन लैंगिक जनन संचारित रोग नहीं है? ऑप्शन ए में है एड्स, बी में है गोनोरिया, सी में है सिफिलिस और डी में है टाइफाइड। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी टाइफाइड। ये जो है ना लैंगिक जनन संचारित रोग नहीं है। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखी? मस्ट भी वी क्वेश्चन। और इसका जो सही जवाब आप लोगों को तो पता ही होगा वो है Darwin. Option number A is the correct answer, Darwin हो जाएगा। इन्हीं के द्वारा लिखी गई है ये पुस्तक the origin of species. Question number forty five है कि मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, ये कौन नहीं जानता। यहाँ पर जोड़ा पूछा है कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी तेईस जोड़े, यानी कि हर मनुष्य के अंतर्गत छियालीस गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम पाए जाते हैं और जोड़ा में बात की जाए तो तेईस जोड़ा, ठीक है ना। तो यहाँ पर जोड़ा पूछा है कि कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो तेईस जोड़े। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है कि कीटों के पंख, चमगादड़ के पंख किस तरह के अंग है? ऑप्शन ए में समजात अंग, बी में अवशेषी अंग, सी में समवृत्ति अंग और डी में इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा समवृत्ति अंग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन कि वर्तमान प्राणियों में कुछ संरचनाएं ऐसी पाई जाती हैं जिनका शरीर में अब कोई उपयोग नहीं रह गया है, ऐसी संरचनाओं को कहते हैं। ऑप्शन ए में है समजात अंग, बी में है अवशेषी अंग, सी में है समवृत्ति अंग और डी में है इनमें से कोई नहीं। बहुत हलवा क्वेश्चन है। वर्तमान प्राणियों में कुछ ऐसी संरचनाएं होती हैं, शरीर में कुछ ऐसे भाग होते हैं जिसका अब कोई उपयोग नहीं रह गया है, तो ऐसी संरचनाओं को क्या कहते हैं? तो उस तरह के संरचनाओं को कहा जाता है, जी हाँ, अवशेषी अंग इज द करेक्ट आंसर, ठीक है ना, अवशेषी अंग। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है कि गुणसूत्र बने होते हैं। ऑप्शन ए में है डीएनए के, बी में है डीएनए तथा आरएनए के, सी में है डीएनए तथा प्रोटीन्स व आरएनए के, डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डीएनए तथा प्रोटीन्स व आरएनए से मिलकर बना होता है गुणसूत्र।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 49 कि मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए किस पौधे को चुना? ऑप्शन ए में है मटर, तो क्या मटर होगा? तो जी हाँ, बिल्कुल मटर ही होगा। ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए, मटर। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन पर हम लोग पहुंच चुके हैं। पचास नंबर है कि मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? ऑप्शन ए में है होमो एरेक्टस, बी में है होमो हैबिलिस, सी में है होमो सेपियंस और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम होता है ना, याद रखिएगा, वैज्ञानिक नाम है Homo sapiens. Option number C is the correct answer और ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है क्लास टेंथ के साइंस का must VVI objective question complete, यानी कि यहाँ पर आपका ये जो मंजिल है, मंजिल जो कि आप इस इस मंजिल तक पहुंचने के लिए सफ़र स्टार्ट किए थे, यानी कि वीडियो को स्टार्टिंग से देखते हुए अगर आप लोग यहाँ तक पहुंच चुके हैं तो समझिए कि आप लोगों का सफ़र ख़त्म हुआ, ये marathon वीडियो कंप्लीट हुआ और आप अपने मंजिल तक पहुंच गए, यानी कि टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग कंप्लीट कर लिए। अब जाइए, एकदम बिंदास रहिए, खुश रहिए, आराम से एग्जाम दीजिए। जितना भी क्वेश्चन होगा आप लोगों के क्वेश्चन पेपर में इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से रहेगा, जो कि आज के इस वीडियो में आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किए हैं, ठीक है ना। तो जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई, अगर समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें, और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।